तो आज हम चैनल में वीडियो के थ्रू जो मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा ओलंपिक्स का match Spain versus Ivory Coast के बीच। इस मुकाबले का करते हैं डिटेल एनालिसिस। तो Spain under 23 versus Ivory Coast under 23 के बीच ये ओलंपिक्स मेंस का क्वार्टर फाइनल मैच है, जो कि जापान जहां टोक्यो ओलंपिक खेला जा रहा है वहां दिन में 1:30 पीएम पे स्टार्ट होगा। अब स्पेन को क्या है, इस ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतने का फेवरेट माना जा रहा है ब्राज़ील के साथ, और स्पेन जो है अपनी अंडर 23 स्क्वाड बहुत सॉलिड लेके आई है और इनके अपोनेंट्स के कंपैरिजन में। वहीं आइवरी कोस्ट एक डार्क हॉर्स की तरह था और इन्होंने भी क्वार्टर फाइनल में जगह बना ली है ग्रुप स्टेजेस में अच्छा परफॉर्म करके। अभी के लिए आप देखेंगे स्टैंडिंग्स, तो स्पेन ने अपने ग्रुप सी में नंबर वन पोजीशन में फिनिश किया था, आइवरी कोस्ट ने ग्रुप डी में नंबर सेकंड पोजीशन में फिनिश किया था बिहाइंड ब्राज़ील। तो ओवरऑल आप देखेंगे स्क्वाड क्वालिटी वाइज स्पेन की बहुत सुपीरियर स्क्वाड क्वालिटी है और यहाँ पे इस मैच में जो फेवरेट्स होने वाली है वो भी स्पेन होने वाली है। अभी के लिए हम देखते हैं इन दोनों टीम्स ने ग्रुप स्टेज में कैसा परफॉर्म किया, किस किस अपोनेंट के अगेंस्ट ये भिड़े थे। अगर मैं यहाँ पे स्पेन की बात करूँ तो सबसे पहले इन्होंने इजिप्ट के अगेंस्ट गोललेस ड्रॉ खेला था, उसके बाद एक जीरो से इन्होंने ऑस्ट्रेलिया को हराया था और जो पिछला मैच था उसमें इन्होंने एक एक ड्रॉ करके अर्जेंटीना से नेक्स्ट राउंड यानी कि क्वार्टर फाइनल में अपनी जगह बना ली थी। अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, स्पेन ने दोस्तों डिफेंस तो बहुत अच्छा रखा अभी तक, तीन मैचेस में सिर्फ एक गोल कंसीड किया और इनका डिफेंस मैं पूरे ओलंपिक में जितनी भी टीम्स आई हैं सबसे बेस्ट उनमें कहूँगा। लेकिन स्पेन ने अटैकिंग वाइज बहुत अंडर परफॉर्म किया। स्पेन से एक्सपेक्टेशन थी कि अच्छे गोल्स स्कोर करेगी ग्रुप स्टेज में, लेकिन इन्होंने सिर्फ तीन मैचेस में दो गोल्स अभी तक स्कोर किए हैं। तो बहुत मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा स्पेन को जो अटैकिंग वाइज है आगे के स्टेज ऑफ द टूर्नामेंट में इंप्रूवमेंट जरूर करनी होगी, हालांकि डिफेंस उनका बहुत ज़्यादा सॉलिड है। आइवरी कोस्ट की बात करूँ तो सबसे पहले इन्होंने दो एक से सऊदी अरेबिया को हराया था, उसके बाद इन्होंने एक अच्छा गोललेस ड्रॉ खेला था ब्राज़ील से, बहुत बड़ा ड्रॉ था ये। उसके बाद पिछला मैच एक वन वन ड्रॉ करके जर्मनी को बाहर करके खुद इन्होंने नेक्स्ट राउंड में अपनी जगह बना ली। ओवरऑल सऊदी आइवरी कोस्ट के परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, उनसे इतने अच्छे परफॉर्मेंस की उम्मीद नहीं थी, लेकिन उन्होंने अच्छा किया है। अटैकिंग वाइज ठीक ठाक किया, डिफेंसिव वाइज उन्होंने अच्छा किया है। तो ये दोनों टीम्स की रिसेंट फॉर्म वगैरह है। अब अगर स्पेन अपने यहाँ पे अटैकिंग स्टेट सुधारती है तो श्योरली मेरे अकॉर्डिंग ये गोल्ड मेडल जीत सकती है इस ओलंपिक टूर्नामेंट में। तो ये मैंने दोनों टीम्स के बारे में बता दिया। इस मैच में फेवरेट स्पेन होने वाली है, आपका अपोनेंट भी स्पेन फेवर वाली टीम लाएगा स्मॉल लीग में। अब जो है ये मैच ग्रैंड लीग के लिए भी बहुत अच्छा है, उसका रीज़न ये है स्मॉल लीग में तो आप देखिए आपका अपोनेंट और आप दोनों स्पेन फेवर वाली टीम ले आएंगे तो एक आध प्लेयर का आपका अलग अलग होगा, तो वही प्लेयर आपका डिसाइडर होगा मैच में। ज़्यादातर टीम्स बंदों की सेम ही आएगी। तो स्मॉल लीग में क्या है, थोड़ा रिस्क ज़रूर है कि वो एक प्लेयर आप सही चूज़ कर पाते हैं या नहीं, लेकिन ग्रैंड लीग में हम अच्छा वर्क कर सकते हैं। मैक्सिमम टीम्स हम स्पेन की फेवर में बना के अच्छा अर्न कर सकते हैं। तो इस मैच की जो आठ ग्रैंड लीग और एक फाइनल एसएल टीम है आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। Telegram का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर ज्वाइन कर लीजिए। ऑलमोस्ट सभी फुटबॉल मैचेस हम यहीं कवर करते हैं, काफ़ी अच्छी हमारी विनिंग्स हो रही है। नहीं तो आप जो है Telegram में at the rate fantasy sports spy search मार के भी ज्वाइन कर सकते हैं। टू पॉइंट सेवन के से ज़्यादा सब सारा चैनल आपको मिल जाएगा। और ऑलमोस्ट सभी फुटबॉल मैचेस की स्मॉल लीग टीम मैं यहीं पोस्ट करता हूँ। कुछ कुछ मैचेस जैसे ये वाला मैच है, ऐसे ही जो भी मैचेस मुझे ग्रैंड लीग के लिए अच्छे लगते हैं उन मैचेस की मैं आठ ग्रैंड लीग टीम भी यहीं Telegram में पोस्ट करता हूँ। तो डिस्क्रिप्शन में Telegram का लिंक है, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए इस मैच की फाइनल एसएल टीम सभी फुटबॉल मैचेस के लिए। प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, जैसा मैंने कहा स्पेन फेवरेट्स जरूर हैं, तो हम उनके मैक्सिमम सात प्लेयर्स पिक करेंगे और वीक अपोनेंट आइवरी कोस्ट के हम पिक करेंगे सिर्फ चार प्लेयर्स। तो उनाई सीमन इनके गोलकीपर है। अब इनके जो चार डिफेंडर्स हैं वो है गिल, गर्सिया, पाउ टोरेस और कुकुरेया। अब पाउ टोरेस और कुकु सॉरी एरिक गर्सिया का पेयर तो आपको अभी यूरोज में भी दिखा होगा, बहुत एक्सपीरियंस सेंटर बैक अब ये हो गए हैं दोनों और one of the top centre back है इस पूरे ओलंपिक के। इन दोनों को मैं श्योरली प्रीफर करूंगा क्योंकि आपने लास्ट तीन मैचेस देखे होंगे, स्पेन जो है पोजीशन पे फुटबॉल खेलती है, बहुत हाई उनके पास पोजीशन रहता है, तो इनके जो सेंटर बैक है बहुत ज़्यादा पासिंग पॉइंट हमें देते हैं, क्लीन शीट होने में उसके पॉइंट देंगे, टैकलिंग इंटरसेप्शन के भी पॉइंट देंगे। थर्ड चॉइस मेरी कुकुरे रहेंगे। अगर आपको चारों डिफेंडर करने पिक करने वेल एंड गुड है, बहुत अच्छी स्ट्रेटेजी होगी, चारों आप डिफेंडर कवर कर लीजिए, तीन इनके अटैकर ले जाइए। अगर किसी एक डिफेंडर को आपको सेक्रीफाइस करना है, मे बी वो ऑस्कर गिल हो सकते हैं, उस केस में आप एक एक्स्ट्रा अटैकर पिक कर सकते हैं। हालांकि सेफ यही रहेगा कि आप चारों स्पेन के डिफेंडर कवर कर लीजिए, हाईली चांस है आपका अपोनेंट भी स्पेन क्लीन शीट वाली टीम लाएगा। तो फिलहाल के लिए कुकुरेया मेरी इनकी डिफेंस में थर्ड चॉइस है, अटैकिंग वाइज बहुत अच्छा है, डिफेंडिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं। अगर भी किसी एक को ड्रॉप करना है वो ऑस्कर गिल होंगे, जिनका सिलेक्शन भी रो है, अभी तक एवरेज सा परफॉर्म किया है, ना बहुत ज़्यादा अच्छा ना बहुत ज़्यादा खराब। अभी के लिए मैं थ्री फोर ले जा रहा हूँ, तो मैं ये तीन डिफेंडर श्योरली पिक करूँगा, आप चारों पिक कर सकते हैं। जुबी मेंदी खेलेंगे डिफेंसिव मिडफील्ड रोल में, ऑफेंसिवली वर्क उतना नहीं करते, हाँ आप इनसे पासिंग, टैकलिंग, इंटरसेप्शन के पॉइंट एक्सेप्ट कर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एक लो स्कोरिंग जीएल पिक में अच्छे ऑप्शन होंगे, अभी के लिए स्मॉल लीग में इग्नोर करूंगा, इनसे अच्छे ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल हैं। पेड्री पेड्री ओवरऑल आप देखेंगे पूरे गेम का टेम्पो यही कंट्रोल करते हैं, लेकिन पेड्री जो है ना फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से उतने अच्छे प्लेयर नहीं है जितने ओवरऑल ये हैं। धीरे धीरे one of the top player बनते जा रहे हैं वर्ल्ड में, बार्सिलोना के लिए खेलते हैं। अभी के लिए फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे पास पेड्री से अच्छे प्लेयर अवेलेबल है। हाँ, इनकेस पेड्री गोल असिस्ट करते हैं तब पेड्री बहुत पॉइंट देंगे, विदाउट गोल असिस्ट ये फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से उतने पॉइंट नहीं दे रहे। आप देखेंगे पी गोंजालिस इनका नाम है और अब इनका सिलेक्शन भी धीरे धीरे Dream11 में कम हुआ है। अब मैं थ्री फोर ले जा रहा हूँ, तो जूबी मेंडी पेड्री मैं पिक नहीं कर रहा हूँ, तो मैं बाकी जो बचे हुए चारों अटैकर है उन चारों को पिक करूँगा। नंबर वन चॉइस मेरी डैनी ऑल्मो रहेंगे। ओवरऑल डैनी ऑल्मो से ज़्यादा की एक्सपेक्टेशन थी, अभी तक गोल नहीं आया, लेकिन ये पूरा ट्राई कर रहे हैं अपनी तरफ से, काफ़ी चांसेस वगैरह क्रिएट कर रहे हैं, काफ़ी ऑन टारगेट ले रहे हैं, लेकिन अनलकी रहे मैं कहूँगा। श्योरली कभी भी गोल आ सकता है, बहुत बड़ा प्लेयर है, पिछले तीन मैचेस से हम इन पे भरोसा कर रहे हैं, कैप्टनसी देके। इस मैच में भी मैं डैनी ऑल्मो में भरोसा करूँगा और ये मेरे कैप्टन होंगे। कभी भी गोल आ सकता है, आरबी लेप्जिग के लिए खेलते हैं, यूरोज में भी अभी इन्होंने खेला, बहुत बड़ा ओल्मो प्लेयर है। सेकंड चॉइस मेरी रहेंगे ओयारजाबाल, जो कि प्रॉपर स्ट्राइकर है, अच्छी क्वालिटी सर्विस मिलती है, कभी भी फिनिश कर सकते हैं, ललीगा में भी ये बहुत गोल मारते हैं। तो अभी के लिए ओल्मो ओयारजाबाल मेरी टॉप टू पिक रहेंगे।
अब एसेंसियो का आप देखेंगे सिलेक्शन बहुत हाई है, लेकिन मैं पिछला मैच देख रहा था, मेरे को बहुत डिसअपॉइंट किया असेंसियो ने। रियल मैड्रिड वाले असेंसियो लगे नहीं रहे, यहाँ पे बिल्कुल अच्छा नहीं कर रहे, लेकिन सिलेक्शन हाई है तो पिक करना होगा क्योंकि क्वालिटी बहुत है, प्लेयर रियल मैड्रिड के लिए खेलता है तो आप सभी जानते हैं कितना बड़ा वो प्लेयर होगा। तो श्योरली कल असेंसियो का दिन हुआ, गोल असिस्ट दोनों करके दे सकते हैं। अब बात करता हूँ मिकेल मरीनो की। मिकेल मरीनो ने पिछले मैच में एक सरप्राइज गोल मारा था, उतना गोल असिस्ट के लिए नहीं जाने जाते, लेकिन ये हमारी टीम में थे। उसका रीजन था मैंने इनको goal assist point of view से नहीं लिया था, मैंने इनको पिक करा था दोस्तों। ये डिफेंसिव और ऑफेंसिव दोनों जगह से पॉइंट देते हैं, यानी कि ये पासिंग बहुत ज़्यादा करते हैं, टैकलिंग इंटरसेप्शन भी करते हैं और चांस वगैरह क्रिएट भी करते हैं, रैंडम ऑन टारगेट भी लेते हैं। अब इन्होंने पिछले मैच में गोल मार के हमें एक एक्स्ट्रा बूस्ट दे दिया था। अब मैं गोल असिस्ट नहीं एक्सेप्ट एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इनसे हर मैच में, फिर भी ये ऐसा प्लेयर है जो आपको 20, 25, 30 सेव पॉइंट हर मैच में देगा ही देगा। इस वजह से अभी मैं एक इनका डिफेंडर कट करके चार इनके अटैकर ले आ रहा हूँ। अब आप क्या कर सकते हैं, अगर आप चार इनके डिफेंडर ले आ रहे हैं, आप इनके चारों डिफेंडर पिक कर लीजिए। ओयारजाबाल ऑलमोस्ट छः प्लेयर हमारे ये हो गए, फिर आपके पास असेंसियो और मरीनो में चॉइस रहेगी। ये पूरा लक पे डिपेंड करेगा, आप इन दोनों में किसी एक के साथ जाते हैं। विदाउट गोल असिस्ट मरीनो ज़्यादा पॉइंट देंगे एज कंपेयर टू असेंसियो, और इस टीम के मरीनो जो है कैप्टन भी है। तो ये ओवरऑल स्पेन की प्रोबेबल इलेवन है, लगभग मैंने आपको समझा ही दिया है सभी सिनेरियोज के बारे में। और हाँ, एक चीज़ कहना चाहूँगा, आप ऑल्मो कैप्टन करके एक मैच में असेंसियो वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं, थोड़ा सा रिस्की जरूर होगा, अगर दिन हुआ असेंसियो का श्योरली गोल असिस्ट कर सकते हैं। नहीं तो ग्रैंड लीग में आप एक टीम में इनको कैप्टन ट्राई कर सकते हैं, एक टीम में मरीनो को, ऐसे करके अलग अलग कॉम्बिनेशन की जो मैं जीएल टीम पोस्ट करूंगा उसमें आप अपने भी डिफरेंट डिफरेंट स्पेन फेवर वाली टीम में कैप्टन चेंज या वाइस कैप्टन चेंज कर सकते हैं। तो अभी तक के ये स्पेन के ओलंपिक के स्टेट है, स्टेट देख के आपको टीम क्रिएट करने में और हेल्प मिल जाएगी। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर रिमाइंड दिला रहा हूँ, इस मैच की आठ ग्रैंड लीग और एक फाइनल एसएल टीम आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छा मैच है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर ज्वाइन कर लीजिए। इस मैच की आठ ग्रैंड लीग, एक फाइनल एसएल टीम और सारे फुटबॉल मैचेस मैं यहीं कवर करता हूँ Dream11 में जितने भी फुटबॉल मैचेस होते हैं। नहीं तो आप जो है Telegram में at the rate fantasy sports spy search मार के भी ज्वाइन कर सकते हैं। टू पॉइंट सेवन के से ज़्यादा सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम आइवरी कोस्ट की बात करते हैं, जो कि इस टूर्नामेंट में अच्छा कर रही है, लेकिन इस मैच में ये अंडरडॉग्स है, फेवरेट्स नहीं है। टापे ईरान के गोलकीपर होने वाले अच्छे शॉट स्टॉपर है, श्योरली आप इनको पिक कर सकते हैं, अच्छे सेविंग पॉइंट्स आपको देंगे क्योंकि स्पेन पोजीशन बेस्ड फुटबॉल खेलेगा, उनके अटैकर ऑन टारगेट लेंगे, तो ये अच्छे सेविंग पॉइंट्स हमें दे सकते हैं। अब इनके चार डिफेंडर में अगर आप स्पेन के चार डिफेंडर ले आ रहे, फिर आपके पास सिर्फ एक स्पॉट बचेगा। अगर आप स्पेन के तीन डिफेंडर ले आ रहे, फिर आप इनके मैक्सिमम दो डिफेंडर्स पिक कर सकते हैं स्मॉल लीग में। अभी के लिए मैं सिर्फ एक ही डिफेंडर ले जाऊँगा, वो मैं भी मेरी चॉइस रहेंगे एरिक बाई। इनका सिलेक्शन भी बहुत आई है, मैनचेस्टर यूनाइटेड के प्लेयर हैं, बड़े क्लब में खेलते हैं और डिफेंसिंग बहुत अच्छी करते हैं। इसके अलावा रैंडम हेडेड गोल मारने में भी केपेबल है। अगर आप बाई को नहीं ले आना चाहते या इनके अलावा एक एक्स्ट्रा डिफेंडर ले आना चाहते हैं, मे बी आप सिंगो के साथ जा सकते हैं, अच्छे राइट बैक है, टैकलिंग इंटरसेप्शन स्टेट काफ़ी अच्छे हैं, सीरी ए में खेलते हैं। बाकी डबीला डियालो ने अभी तक एवरेज ही किया है, तो मे बी बाई सिंगो या इन दोनों में किसी एक को आप कंसीडर कर सकते हैं। अब इस मैच में मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि स्पेन का क्लीन शीट रखने का काफ़ी हाई चांस मुझे लग रहा है, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ उनकी क्लीन शीट आएगी। तो उस केस में क्या होगा ना, इनके डिफेंसिव मिडफील्डर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे जो आपको अच्छे टैकलिंग इंटरसेप्शन पॉइंट दे सकते हैं। तो एक कीता नाम के इनके डिफेंसिव डिफेंसिव मिडफील्डर है, एक है कोआसी इबोई के इबोई करके आपको Dream11 में मिलेंगे। ये दोनों आपके लिए अच्छे पिक साबित हो सकते हैं। इन दोनों में मे भी किसी एक को आप श्योरली पिक कर सकते हैं। दोनों टैकलिंग इंटरसेप्शन के पॉइंट देते हैं। क्लब अपने फुटबॉल में भी वहाँ भी काफ़ी टैकल्स इंटरसेप्शन करते हैं और रैंडम पासिंग पॉइंट भी आपको दे सकते हैं या रैंडम असिस्ट वगैरह भी कर सकते हैं इन केस आइवरी कोस्ट गोल करती है तो। तो मे बी कीटा कोआसी में किसी एक को आप कंसीडर कर सकते हैं। मैं स्लाइटली कोआसी के साथ जाऊँगा, हालांकि पिछले मैच में नहीं खेले थे, सस्पेंडेड थे, लेकिन ओवरऑल इन्होंने ठीक ठाक किया पहले दो मैचेस में। आप कीता को भी पिक कर सकते हैं, लास्ट मैच में इन्होंने भी अच्छे पॉइंट दिए थे। अब मेरे अकॉर्डिंग इस टीम का बेस्ट प्लेयर है Franck Kessie. Franck Kessie AC Milan के लिए खेलते हैं, वहाँ तो सारी पेनाल्टीज भी लेते हैं, आपको याद होगा, बहुत बड़ा प्लेयर है और यहाँ भी इस टीम का बेस्ट प्लेयर है जो आपको डिफेंसिव ऑफेंसिव दोनों जगह से पॉइंट देगा। आइवरी कोस्ट ने इस टूर्नामेंट में तीन गोल मारे हैं, जिसमें दो गोल इनके ओन गोल्स रहे हैं और एक जो ओपन प्ले से गोल है वो गोल भी फ्रैंक केसिया ने ही मारा है और हाई चांसेस है पेनाल्टी भी ये ले सकते हैं। अगर ये नहीं लेंगे तो ग्रेडल लेंगे। फिर भी केसिया बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, मैं इनको मस्ट पिक प्लेयर कहने वाला हूँ। अगर आपको लगता है वन वन टाइप की स्कोर लाइन होगी, आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। अब ग्रेडल एक और इनके बड़े प्लेयर हैं, बहुत एक्सपीरियंस प्लेयर है, इस टीम के कैप्टन भी है, गोल असिस्ट कर सकते हैं। हालांकि ये टूर्नामेंट में गोल असिस्ट नहीं आया, लेकिन ओवरऑल ये भी अच्छा कर रहे हैं, काफ़ी चांसेस वगैरह क्रिएट कर रहे हैं, ऑन टारगेट ले रहे हैं, हालांकि फिनिशिंग इनसे नहीं हो रही। तो मे भी अगर आपको लगता है स्पेन की श्योरली क्लीन शीट आएगी, आप इनको इग्नोर कीजिए। अगर आपको लगता है टू वन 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 टाइप की स्कोर लाइन होगी और थोड़ा आपको सेफ जाना है, तो आप यहाँ से इनका डिफेंसिव मिडफील्डर हटा के ग्रेडल को पिक कर सकते हैं। अब डाओ से फॉरवर्ड सेक्शन में उम्मीदें बहुत थी, लेकिन पूरा डिसअपॉइंट किया, एक भी गोल नहीं आया, तीन मैचेस में फ्लॉप रहे, तो इनको इग्नोर करूँगा। कुआ में ये फ्योरेंटीना में खेलते हैं, सीरिया में ठीक ठाक प्लेयर है। अब वही हमारे पास सारे बहुत सारे अच्छे ऑप्शन इनसे भी अवेलेबल हैं, अभी के लिए इनको भी इग्नोर करूंगा, आप जीएल में ट्राई कर सकते हैं। तो ओवरऑल आप डायो को भी डाओ को भी जीएल में ट्राई कीजिए, क्योंकि फॉरवर्ड सेक्शन में बंदा खेलना अच्छी उसको सर्विस मिलती है तो गोल कर सकता है। तो ओवरऑल ये आइवरी कोस्ट की प्रोबेबल इलेवन है। यहाँ से भी आपको मैंने सभी प्लेयर्स के बारे में एक्सप्लेन कर दिया डिटेल में, और ये इनके अभी तक के इस ओलंपिक के स्टेट है। अभी के लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है one nil narrow Spain win, जिसका काफ़ी हाई चांस मुझे लग रहा है। दूसरी है वन वन ड्रॉ, हालांकि ग्रैंड लीग में one nil Ivory Coast, zero zero draw, ऐसे करके अलग अलग कॉम्बिनेशन की आठ ग्रैंड लीग टीम भी आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। अभी के लिए जो मैंने डेमो रफ टीम बनाई है आइवरी कोस्ट के मैंने गोलकीपर लिया और मैं थ्री फोर के कॉम्बिनेशन के साथ गया हूँ, तो मैंने स्पेन के तीन ही डिफेंडर पिक किए हैं और उनके चार अटैकर पिक किए। यहाँ से मैंने एक डिफेंडर बाई पिक किया, आप इनके प्लेस में सिंगो पिक कर सकते हैं। अब मिडफील्ड से मैंने इनके कैसी मेन प्लेयर ले लिया और इबोवा लिए हैं, आप इनके प्लेस में दूसरे जो डिफेंसिव मिडफील्डर है केता ले सकते हैं या सेफ ग्रेडल ले सकते हैं। अब फॉरवर्ड फोर मैंने इनके चारों ले लिए जो एक्सपेक्टेड है स्टार्ट, ओल्मो, मरीनो, एसेंसियो, ओयारजाबाल। आप इन दोनों में मरीनो या एसेंसियो में किसी एक को ड्रॉप करके या मे बी ओयारजाबाल को भी ड्रॉप करके एक्स्ट्रा डिफेंडर ले जा सकते हैं clean sheet point of view से। कैप्टनसी के लिए ओल्मो बहुत अच्छी चॉइस है, ओयारजाबाल अच्छी चॉइस है और इवन रिस्क टेकर है, आप मे बी असेंसियो या डिफेंसिव पाउ टोरेस जैसे प्लेयर को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं।
In case one one two two score line में कैसी भी एक डिसेंट ऑप्शन हो सकते हैं। तो फिलहाल ये डेमो रफ टीम है, मेरा जो भी कैप्टन वाइस कैप्टन होगा, फाइनल अपडेटेड टीम होगी स्मॉल लीग की और आठ ग्रैंड लीग टीम है, वो आपको मिल जाएगी Telegram Channel में, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।